नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaryaa News, मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि प्रदेश में कोरोना के केसेस लगातार बढ़ रहे हैं और एक सप्ताह के अंदर ही लगभग 12 गुना की वृद्धि दर्ज की गई। कल ही प्रदेश में करीब चौहत्तर हजार टेस्ट किए गए थे, जिनमें से एक हजार पाँच सौ सतहत्तर केसेस पॉजिटिव आए हैं। इसी स्थिति को देखते हुए कोरोना संक्रमण के प्रति पूरी सावधानी रखने की जरूरत बताई गई है। सभी जिलों में प्रतिबंधात्मक निर्देशों का पालन सुनिश्चित कराया जाए। साथ ही मुख्यमंत्री चौहान शनिवार को मंत्रालय में कोरोना नियंत्रण और उपचार व्यवस्थाओं की समीक्षा करने भी पहुंचे। बैठक की गई और उस बैठक में केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर, चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास सारंग, मुख्य सचिव इकबाल सिंह बैंस और अपर मुख्य सचिव स्वास्थ्य मोहम्मद सुलेमान समेत कई अधिकारी उपस्थित रहे। लोक स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर प्रभुराम चौधरी वर्चुअली शामिल रहे। कांग्रेस नेता और प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने 12 जनवरी को होने वाले सामूहिक सूर्य नमस्कार के आयोजन को रद्द करने की मांग उठाई है। कमलनाथ ने एक बयान जारी करते हुए कहा है कि एक तरफ जहां शिवराज सरकार प्रदेश में कोरोना के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए प्रदेश भर में कोविड गाइडलाइंस का सख्ती से पालन करने के निर्देश जारी कर रही है, वहीं तमाम प्रतिबंधों की घोषणा कर रही है और दूसरी ही तरफ खुद ही अपने बेतुके आयोजन करवा रही है। उन्होंने कहा कि 12 जनवरी को विवेकानंद जी की जयंती के अवसर पर प्रदेश भर में स्कूलों में सामूहिक रूप से सूर्य नमस्कार के आयोजन के सरकार की तरफ से जारी किए गए निर्देशों पर भी सरकार को उन्होंने घेर लिया है। रुक करेंगे अगली खबर की ओर। बिलासपुर से खबर सामने आई है, जहां पर शादी के बाद लूटने वाली महिला के दो साथियों को सरकड़ा पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। पकड़े गए दोनों ही साथी कोई और नहीं बल्कि महिला के ही बेटे हैं। दरअसल पुलिस कई मामलों में खुलासा होने की बात कर रही है। सरकड़ा में रहने वाले करीब 78 साल के मुंशीलाल पस्टारिया ने एसपी से अपने साथ हुई धोखाधड़ी की शिकायत की थी। मुंशीलाल ने बताया था कि साल 2016 में उन्होंने अपनी शादी का विज्ञापन एक न्यूज़पेपर में दिया था, जिसके जरिए मध्य प्रदेश के सागर की रहने वाली महिला आशा शर्मा ने मोबाइल के माध्यम से मुंशीलाल से संपर्क किया और 4 दिसंबर 2016 में भोपाल के मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह आयोजन के अंतर्गत उन्होंने शादी कर ली। शादी के बाद महिला करीब 22 महीने तक मुंशीलाल के साथ रही। इस दौरान उसने अपनी जमीन के दस्तावेज छुड़वाने और कई तरह की बहानेबाजी करके करीब 13 लाख रुपए ऐंठ लिए। इससे भी जब उसका मन नहीं भरा तो रिश्तेदारों के साथ मिलकर सोने चांदी के जेवरात, कार और 15 लाख रुपए लेकर फरार हो गए। मुंशीलाल की शिकायत के बाद पुलिस गिरफ्त लगातार आरोपियों की तलाश कर रही थी और इसी दौरान आखिरकार आरोपियों ने आरोपियों को पकड़ लिया गया है। आपको बता दें, आरोपियों के नीमच में छुपे होने की खबर मिली थी और जिसके बाद पुलिस ने आरोपी आशीष शर्मा और राहुल शर्मा को गिरफ्तार किया है। बताया जा रहा है कि ये खबर बिलासपुर की है और ये दोनों ही आरोपी महिला के बेटे हैं। जांजगीर चांपा जिले में किसान आंदोलन की तैयारी की जा रही है। दरअसल किसानों ने कलेक्टर से मुलाकात कर कृषि विभाग और जल संसाधन विभाग के अधिकारियों के खिलाफ शिकायत दर्ज करवाई। जिला जल उपयोगिता समिति बैठक में हुए निर्णय के बाद भी 5 जनवरी बिताने के बाद भी नहर में पानी नहीं छोड़ने से नाराज हैं किसान। कृषक चेतना मंच के पदाधिकारी ने कहा है कि नहर में पानी नहीं छोड़ा जाएगा तो इस बार रबी की फसल नहीं कट पाएगी। कोरोना संकट के बाद भी मजदूर अब पलायन करने को मजबूर हो जाएँगे। कोरोना संक्रमण में जनजीवन में कोई बुरा असर ना पड़े, इसको लेकर अब जिला प्रशासन और किसान नेता दोनों ही चिंतित हैं। किसान नेता संदीप तिवारी ने बताया है कि जिला जल उपयोगिता समिति की बैठक में रबी फसल के लिए 5 जनवरी से नहर में पानी देने की सहमति बनी थी, लेकिन अब तक विभागीय अधिकारी नहर में पानी देने के विषय में सोच नहीं रहे, जिसके कारण किसान चिंतित हैं। नहर में पानी नहीं मिलने से किसान और मजदूर दोनों ही काम से वंचित हो जाएँगे और मजदूरों का पलायन होने की संभावना होगी। कोरोना के पहले और दूसरे लहर के दौरान पहले किसानों को नहर से खेतों में लिया पानी मिलता था।